Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए persiancat के food से रिलेटेड बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आए हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों को और आगे और लोगों को भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आप देख रहे होंगे कि हमारे जो कैट्स हैं, किटन्स हैं, कितने हेल्दी हैं, कितने खूबसूरत दिख रहे हैं। और आप भी चाहते हैं कि अगर आपके कैट्स भी इसी तरह के हेल्दी और खूबसूरत दिखें तो आप ड्राई food के साथ homemade food भी ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए आज आपको बताते हैं कि अपने कैट्स और किटन्स के लिए घर में homemade food आप किस तरीके से तैयार कर सकते हैं। homemade gravy बनाने के लिए हमने 250 ग्राम chicken लिया है और हमने ये ले लिया है कलेजी, इसके साथ तिल भी डाल लिया है, मुर्गे की कलेजी ली है हमने, और 250 ग्राम हमने आलू लिया है। आलू को हमने धुल लिया है, छिलका इसका उतार दिया है, छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, कलेजी को भी धो लिया है और chicken को भी धुल के अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसे एक बर्तन में खाली कर लिया है। इस वीडियो को एंड तक आप पूरा ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। बढ़ती हुई महंगाई को देखते हुए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आप देखिएगा कि 250 ग्राम chicken से ही कितनी ढेर सारी gravy बन के तैयार होती है। और अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी हमें इतना डालना है कि पानी chicken को पूरी तरीके से कवर कर ले। पानी जितना ज़्यादा आप डालेंगे तो chicken में उतनी ज़्यादा यखनी बन के तैयार होगी। यखनी कैट्स के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और गैस को ऑन कर देंगे और पानी में एक उबाल आ जाने देंगे। पानी में उबाल आने के बाद इस chicken को हमको कम से कम आधे घंटे तक धीमी आंच पे पकाना है। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक chicken का और chicken की हड्डियों का ऑयल ऊपर तैरने नहीं लगता है। जितना ज़्यादा हम chicken को पकाएंगे यखनी उतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। हमें chicken को इतना गलाना है कि इसकी जो बोन्स हैं वो भी अच्छी तरीके से गल जाएं। तो ढक्कन लगा देंगे, कवर कर देंगे, क्योंकि पानी में उबाल आ चुका है और chicken को अभी हमें आधे घंटे तक गला लेना है। तो आप देखिए chicken हमारा अच्छी तरीके से उबल चुका है, ऑयल ऊपर आ गया है, बिल्कुल सरफेस पर तैर रहा है। इसी तरीके का chicken हमें पका के तैयार कर लेना है। गैस की फ्लेम को टर्न ऑफ कर देंगे और chicken को अच्छी तरीके से ठंडा कर लेंगे। chicken को ठंडा करने के बाद खाली chicken के पीसेस को निकाल के हम मिक्सर के जार में डालेंगे और इसको पीस लेना है अब हमें। तो इसमें थोड़ा सा पानी डालते हुए हमें chicken को हड्डियों के साथ ही अच्छी तरीके से पीस लेना है। बहुत से लोग खाली बोनलेस chicken अपने कैट्स को देते हैं, हड्डियां नहीं देते, लेकिन ये बहुत ही सॉफ्ट हड्डियां होती हैं क्योंकि इन्हें अच्छी तरीके से हमने उबाल लिया है। तो हमें हड्डियों के साथ ही chicken को पीस लेना है। यखनी का chicken का जो स्टॉक निकला है वो भी इसमें डाल देंगे और chicken को बिल्कुल अच्छी तरीके से हड्डियों के साथ बिल्कुल बारीक सा पीस लेंगे। तो आइए इसे हम पीस लेते हैं। chicken और हड्डियों को एक साथ मिला के हमने अच्छी तरीके से पीस लिया है, बिल्कुल बारीक और स्मूथ सा इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब इसे एक बर्तन में खाली कर लेंगे। आलूओं को भी हमें पीस लेना है, तो आलूओं को भी हम जार में डाल देंगे और जो भी यखनी का बचा हुआ पानी है वो भी डाल देंगे और इन आलूओं को भी हम अच्छी तरीके से पीस लेंगे। आलू भी देखिए पीसने के बाद बिल्कुल जेली से हो जाएंगे। इन्हें भी पीस के हम जार में खाली कर लेंगे।
आलूओं को भी हमने अच्छी तरीके से पीस लिया है और अब इसी जार में आलूओं को भी खाली कर लेंगे। और अब हमने ले लिया है ये जो भी आप ड्राई फूड अपने कैट्स को देते होंगे, दो मुट्ठी भर के हमने ले लिया है catfood. इसको भी हम जार में डाल देंगे। और इस catfood को हमें बहुत बारीक नहीं पीसना है, इसे हमें बिल्कुल दरदरा सा पीसना है। तो थोड़ा सा पानी डालते हुए catfood को भी एकदम दरदरा सा हम पीस लेंगे। तो ये catfood हमने पीस लिया है और इसको भी हम जार में खाली कर देंगे। और अभी ये जो gravy तैयार हुई है, देखिए बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, इसको अभी हमें पतला करना है। तो इस gravy में करीब हम एक लीटर पानी और डालेंगे और एक लीटर पानी मिला के इसे और अच्छी तरीके से पतला कर लेंगे। इसी जार में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसको भी मिक्स करके इसी में बाउल में खाली कर लेंगे। इस gravy को थोड़ा सा पतला रखना चाहिए क्योंकि फ्रिज में रखे रखी ये थोड़ी सी और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है और कैट्स के लिए लिक्विड food ज़्यादा बेटर रहता है। देखिए जो gravy है इसकी खुशबू से मेरी कैट्स किस तरीके से परेशान हो रही हैं और बिल्कुल खाने के लिए भागी चले आ रहे हैं। बस मौका नहीं मिल रहा है कि जल्दी से इन्हें मौका मिले और ये फटाफट अपनी gravy खा लें। ये gravy बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। कैट्स को ये gravy बहुत पसंद आती है और इसे आप फ्रिज में रख के पाँच से छः दिन आराम से चला सकते हैं। अगर गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो इसको आप एयर टाइट बॉक्स में करके फ्रीज़र में रख दीजिए। इससे gravy की खुशबू बनी रहेगी, ख़त्म नहीं होगी। और देखिए कैट्स को जैसे ही मौका मिला तुरंत उसने मुंह अपना gravy में डाल दिया फटाफट खाने के लिए। इस पर हम ढक्कन लगा के आराम से इसे फ्रिज में पाँच से छः दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। आप जब भी इसे फ्रिज में रखिएगा तो कवर करके रखिएगा, खुला मत रखिएगा। आप ये gravy अपने किटन्स को, कैट्स को देंगे तो आप उनकी सेहत बहुत अच्छी हो जाएगी, फ़र बहुत खूबसूरत हो जाएंगे, बहुत ही शाइनी हो जाएंगे और इस gravy का असर बहुत जल्दी आपको अपनी कैट्स पे दिखाई देगा। ये gravy कैट्स को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। कैट्स फेवरेट होने के साथ साथ ये जो gravy है ये बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली होती है, आपके बजट को नहीं बिगाड़ती। और आप देखेंगे कि 250 ग्राम में कितनी ढेर सारी gravy बन के तैयार हो जाती है। आइए अपनी कैट्स को हम gravy देते हैं और आपको दिखाते हैं कि मेरी कैट्स किस तरीके से बहुत ही मज़े की gravy खाती हैं। तो देखिए हमने अपने कैट्स के लिए gravy निकाली है और सारे कैट्स कितने शौक से gravy खा रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। दो से तीन टेबल स्पून gravy एक कैट्स के लिए काफ़ी होती है। ये gravy आप दिन में तीन बार दे सकते हैं, जैसे आपने सुबह नाश्ते में दे दिया, फिर आप इसे दोपहर में दे सकते हैं और, और फिर शाम के टाइम अपनी कैट्स को इवनिंग में आप ड्राई फ्रूट दे सकते हैं और फिर रात के खाने में फिर आप ये gravy दे सकते हैं। या आप ऐसा भी कर सकते हैं कि दो ये gravy दीजिए और दो टाइम आप अपनी कैट्स को ड्राई फूड यानी जो भी पैकेट वाला food इस्तेमाल करते हैं वो दीजिए। इस gravy को देने से आपको भी इसका असर बहुत जल्दी दिखाई देगा। पाँच से छः दिन में ही आपको इसका असर दिखाई देने लगेगा। आप देखेंगे कि आपकी जो कैट्स हैं बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगी और बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेंगी, क्योंकि ये gravy बहुत ही ज़्यादा cat को पसंद आती है। जो हमारे cat के डॉक्टर्स हैं उनसे हमने बात करके इस तरह की gravy बना के तैयार की और ये gravy कैट्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अगर आप अपनी कैट्स के food में बोन्स इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप बोन्स हटा के सिर्फ chicken के बॉइल्ड पीसेस को भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप बोन डालेंगे तो ये बोन बहुत ही सॉफ्ट होती हैं, cat को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, औरों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मेरी आने वाली बहुत सारी यूज़फुल वीडियो इससे आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।